चीन में बाढ़ ने ऐसी तबाही मचाई, वहाँ के कई प्रांत टापू में तब्दील हो गए। बाढ़ ने सबसे ज्यादा सेंट्रल और दक्षिण चीन में कहर बरपाया, जहाँ के लोग बार घर बार छोड़कर सुरक्षित जगहों पर जाने के लिए मजबूर हो गए।
सिर्फ चीन के फुजियान प्रांत की बात करें तो वहाँ पंद्रह हजार से ज्यादा लोग बेघर हो चुके हैं। इन लोगों को अलग-अलग राहत शिविरों में ठहराया गया है, जबकि एरियल तस्वीरों में दिखा कि कैसे बेमौसम बरसात और उससे मिन नदी में आए उफान ने हजारों हजार घरों को डुबो दिया है। यही नहीं, फुजियान प्रांत की सड़कों पर पानी ने कब्जा जमा लिया, गाड़ियाँ डूब गईं और उनकी जगह नावें चलती नजर आईं। जबकि बारिश और बाढ़ के बीच चीन के लोगों को भूस्खलन ने भी परेशान कर दिया। पहाड़ी इलाकों में भूस्खलन से सैकड़ों घरों को नुकसान पहुँचा, तो वहीं लोगों को बाहर निकालने के लिए रेस्क्यू वर्कर्स को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। सोशल मीडिया की कुछ तस्वीरें वायरल होती नजर आईं। एक शख्स दो स्टूल को अपने पैरों पर बांधकर सैलाब से गुजरता हुआ नजर आया। हालाँकि वो अपना बैलेंस नहीं बना पाया और पानी में गिर गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बारिश, बाढ़ और भूस्खलन से सिर्फ दक्षिणी चीन में 40 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि मौतों का आंकड़ा और ज्यादा बढ़ने की आशंका जताई जा रही है।